नमस्कार, बहुत स्वागत आपका आज के ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। दिनांक 8 जून दिन गुरुवार का पूरे दिन का हाल लेकर उपस्थित हूं। 8 जून का दिन आपके लिए क्या सौगात लेकर के आएगा, 8 जून आप सबके लिए कितना कुछ शुभ करेगा, 8 जून आपके जीवन में कितना सकारात्मक संदेश भरेगा, यह सारी जानकारी हम बताएंगे। आज एक खास तारीख है, ये 8 जून खास तारीख इसलिए है कि आज ही के दिन आपके इस एस्ट्रो फ्रेंड का इस पृथ्वी पर अवतरण हुआ था। आज हमारा जन्मदिन है आंग्ल कैलेंडर के अनुसार। तो आज हम आप सबको सादर नमन प्रणाम करते हैं, जितने भी हमारे आप सब शुभेच्छु हैं जो हमें इतने वर्षों से प्यार दे रहे हैं, हमें दुलार दे रहे हैं, हमें सम्मान दे रहे हैं, आप सबके चरणों में मेरा बारंबार नमन है। खूब आशीर्वाद दीजिए जिससे हम यूं ही आप लोग की सेवा अंतिम सांस तक करते रहें। इस विधा को, इस ऋषियों की परंपरा को, इस सनातन धर्म की परंपरा, ज्योतिष शास्त्र को, जिसे वेदों का नेत्र कहा गया, जो वेदों का अंग है, इसको हम आप सब तक नए नए शोधों के माध्यम से पहुंचाते रहें। तो जितना आप सब प्यार देते हैं उसका हजार गुना करके हम लौटाने का प्रयास करते हैं। आप सबका प्यार हमारे लिए बहुत बड़ी शक्ति है और ये शक्ति सदैव यूं ही बनी रहे। आइए शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा का।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। आषाढ़ माह कृष्ण पक्ष पंचमी तिथि है आज शाम छह बजकर उनसठ मिनट तक, उसके बाद षष्ठी तिथि का उदय। चंद्रमा मकर राशि में, नक्षत्र श्रवण रहेगा छः उनसठ तक, इसके बाद धनिष्ठा योग रहेगा ऐन्द्र, तद अनुसार दिनांक 8 जून दिन गुरुवार। गुरुवार को राहुकाल का समय नोट कर लीजिएगा, दोपहर डेढ़ से तीन और गुलिक काल का समय सुबह नौ से दस तीस। राहुकाल नए और शुभ काम के लिए शास्त्रोक्त वर्जित कर देता है। गुलिक काल कंसीडर कराता है। गुलिक काल में आप कोई भी नया और शुभ काम कर सकते हैं। तो आइए अब जानते हैं आज के पूरे दिन का हाल, मेष से लेकर मीन तक पूरे दिन की भविष्यवाणी। मेष राशि, शिक्षा के लिए आज का दिन बहुत अनुकूल है। पढ़ाई में आप जितना अपने आप को लगाएंगे उतना ही आगे आप बढ़ेंगे। व्यापार बेहतर चल रहा है, बिजनेस में शुभता बनी हुई है।
आज कुछ नई शुरुआत कर सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए कई प्रकार से तनाव की स्थिति आएगी। आज सोच समझकर फैसला लेना होगा। सरकारी क्षेत्र में सुधार अपने आप आ जाएगा। गवर्नमेंट सेक्टर में अवसर अच्छे मिलेंगे। बॉस के साथ तालमेल आज अच्छा बैठेगा। कल की बातों को आज बेहतर करने का प्रयास करेंगे। दाम्पत्य जीवन, मेष राशि, परिस्थितियां थोड़ी प्रतिकूल दिखाई देती हैं। आज मैरिड लाइफ को थोड़ा संतुलित करने का प्रयास करें। लव लाइफ बेहतर है, शुभता बना हुआ है, हर कदम पर लाभ के अवसर बनेंगे। लव लाइफ आज विवाह की चर्चा की तरफ इशारे करता है। स्वास्थ्य के मामले में आज नेत्र और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मेष है? आज तीन पौधों में जल देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज ग्रे, भाग्य प्रतिशत पचास। वृषभ राशि, दिन अनुकूलता के साथ चलेगा। पढ़ाई में किसी तरह का दोष नहीं। व्यापार को आज संभालने का प्रयास करें। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए नए रास्ते खोलेगा। चिंताओं से बाहर निकलेंगे। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में सुधार स्वतः होगा। दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल रहेगा। आज पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा। लव लाइफ में मामला कुछ हाथ से बाहर जा रहा है। अचानक कुछ परेशानियां बढ़ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज कमर दर्द और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि वृषभ है? ओम गंगणपतये नमः। भगवान गणेश के समक्ष एक दिया जलाकर के इस मंत्र का ग्यारह बार जाप करिएगा। शुभ रंग बादामी, भाग्य प्रतिशत पचपन। मिथुन राशि, दिनांक 8 जून, दिन गुरुवार। पढ़ाई अवसर अच्छे मिलेंगे आज। बैलेंस बना रहेगा। शिक्षा की स्थिति और स्तर अपने आप सुधर रहा है। व्यापार में हर कदम पर आपको लाभ होगा। बिजनेस को आप जितना आगे लेके जा सकते हैं आगे बढ़ें। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए आज नई सूचनाएं देगा। आज प्राइवेट सेक्टर में जॉब करने वालों को वाहन का सुख भी मिलेगा। सरकारी क्षेत्र अवसर अच्छे दे रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता हर कदम पर है। दाम्पत्य जीवन असंतुलन की स्थिति में रहेगा। आज पति पत्नी के बीच तालमेल की कमी रहेगी मिथुन राशि वालों को।
किसी बाहरी तत्व का हस्तक्षेप आपकी मैरिड लाइफ को आज डिस्टर्ब करेगा। लव लाइफ लेकिन बहुत अनुकूल है। लव लाइफ में किसी तरह की दिक्कत दुराव नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन डाइजेशन और किडनी की समस्या दिखाता है। क्या प्रयोग करना चाहिए मिथुन वालों को? सरसों का तेल किसी पौधे के नीचे तीन बूंद ओम अंग अंगारकाय नमः कहते हुए डाल दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। कर्क राशि, मानसिक शांति है आज, पढ़ाई में सुधार है, शिक्षा में संतुलन है। व्यापार तनावग्रस्त करेगा आज, बिजनेस में रिस्क नहीं लेना है, पैसा ब्लॉक होगा, चिंताएं बढ़ सकती हैं। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए आज स्थितियां बहुत अनुकूल हैं। कदम दर कदम आप आगे बढ़ते जाएंगे, शुभता बनी हुई है। सरकारी क्षेत्र को आज सुधार लाने का प्रयास करें, गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ संतुलन बनाने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल रहेगा, अवसर अच्छे मिलेंगे। लव लाइफ में तनाव बढ़ रहा है जिस पर आपको फोकस करना होगा। स्वास्थ्य के मामले में आज डाइजेशन, आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि कर्क है? आज कर्क राशि वाले गेहूं का आटा दान कर दें। शुभ रंग सफेद, भाग्य प्रतिशत साठ। सिंह राशि, दिन मंग-, मंगलकारी रहेगा। आज मांगलिक कार्यों में व्यस्त रहेंगे, चिंताओं से बाहर निकलेंगे, काम आपका बहुत बनेगा। शिक्षा में बहुत अनुकूलता है, पढ़ाई शुभता के साथ है। व्यापार में कुछ विशेष उपलब्धियां मिलेंगी, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अवसर दे रहा, कुछ बड़े फैसले ले सकते हैं आज। नई नौकरी के प्रयास जरूर जारी रखिए। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में आज संतुलन है, गवर्नमेंट सेक्टर वालों को आज लाभ होगा। आज का दिन बहुत बेहतर परिणाम दिखाने वाला है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ घूमने टहलने का कार्यक्रम बन रहा है, एक दूसरे को सपोर्ट भी करेंगे। लव लाइफ में कुछ मामला हाथ से बाहर जाएगा, सोच समझकर फैसला करिएगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज पेट, आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि सिंह है? अपने कंठ पर शहद लगा दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज केसरिया, भाग्य प्रतिशत पचपन। कन्या राशि, दिनांक 8 जून। पढ़ाई के लिए आज कहीं बाहर जा सकते हैं, घूमने टहलने का कार्यक्रम भी बन रहा है। मित्रों के साथ कहीं आज कुछ बड़ा फैसला होगा। कन्या राशि 8 जून, व्यापार बहुत अनुकूल है, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। प्राइवेट सेक्टर को आज संतुलन की स्थिति में लाने का प्रयास करें। प्राइवेट सेक्टर वाले आज का दिन नौकरी में मेहनत से आगे बढ़ना है, बॉस के साथ विवाद न होने दीजिएगा। सरकारी क्षेत्र में वाहन का सुख मिलेगा, विवादों से मुक्ति है। कोर्ट कचहरी के मामले आज सुलझ जाएंगे, बॉस चेंज हो सकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ कहीं भ्रमण पे जा सकते हैं। दाम्पत्य जीवन में सकारात्मकता रहेगी। लव लाइफ तनाव देगा, अचानक से कुछ मुश्किलें आ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज आंख और कमर दर्द की शिकायत है। प्रयोग के तौर पर किसी ज़रूरतमंद को आज अपने हाथों से हरी सब्जी का दान करिए। शुभ रंग आपके लिए आज बैगनी, भाग्य प्रतिशत बासठ। तुला राशि, 8 जून गुरुवार। संतुलन है आज, पढ़ाई में हर कदम पर लाभ होगा, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं। आज नई जगह एडमिशन के लिए भी विचार कर सकते हैं। कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी करने वालों के लिए अनुकूल परिस्थितियां रहेंगी। व्यापार अच्छा चल रहा है, बिजनेस में लाभ के अवसर बन रहे हैं, बिजनेस की स्थिति सुदृढ़ हो रही है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए भारी पड़ रहा है, अचानक कुछ समस्याएं गंभीर रूप ले सकती हैं। सरकारी क्षेत्र वालों को कुछ सोच समझकर फैसला लेना होगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ आज अच्छे वातावरण में रहेंगे। लव लाइफ आपके लिए मुश्किल पैदा करेगा, सोच समझकर फैसला लेना होगा। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द की शिकायत और किडनी की समस्या हो सकती है। तुला राशि, क्या प्रयोग करना चाहिए आज? भोलेनाथ को प्रणाम करके शिवलिंग पर कच्चा दूध का अभिषेक कर दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत 55। बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि की। पढ़ाई बहुत अनुकूल है, शिक्षा में लाभ के अवसर हैं, पढ़ाई में किसी तरह की समस्या नहीं है। व्यापार को आप आज अपनी तरफ से आगे लेकर जा सकते हैं, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए थोड़ा सा भारी पड़ेगा, अचानक कुछ मुश्किलें आ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र में सुधार अपने आप होगा, गवर्नमेंट सेक्टर में अवसर अच्छे मिलेंगे। मैरिड लाइफ में आज का दिन वृश्चिक राशि वालों को संतुलन बनाने का है। आज संतुलन बना करके रखिएगा, उनकी भी सुनिएगा, अपनी आप अलग अंदाज में सुना सकते हैं। लव लाइफ बहुत संतुलित है, कहीं कोई रुकावट नहीं है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि वृश्चिक है? आज अपने कंठ पर लिटिल फिंगर से कच्चे दूध का तिलक लगा लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन।
धनु राशि, आज धनु राशि वालों के लिए नया अवसर मिल रहा है। पढ़ाई के लिए बहुत शुभता है, रुकावटों से बाहर निकल रहे हैं। व्यापार के लिए आज रिस्क ले सकते हैं। कोई दोस्त मदद पेशकश करे तो आप उसको कंसीडर करिएगा। अगर आप प्राइवेट सेक्टर में जॉब कर रहे हैं, आपकी राशि धनु है, तो आज थोड़ा सा संतुलन बना के रखें, इधर उधर की बातों से उलझना नहीं है। सरकारी क्षेत्र आपके लिए बहुत बैलेंस्ड रहेगा, गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए शुभता देगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा। लव लाइफ आपके लिए कई तरह से मुश्किलें पैदा करेगा, अचानक कुछ दिक्कतें आ सकती हैं। आज सेपरेशन की भी नौबत आ सकती है। नए प्रपोजल साइड कर दीजिएगा। स्वास्थ्य के मामले में किडनी, आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए आज धनु राशि वालों को? आज के दिन धनु राशि वाले हरी सब्जी का दान किसी ज़रूरतमंद को कर दें या गौशाला में आप कुछ हरा चारा दान कर दें। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। मकर राशि, बहुत संतुलित दिन है, पढ़ाई में हर कदम पर लाभ है। आज कुछ बड़े फैसले आज आपके लिए बहुत अनुकूलता देंगे, रुकावटों से बाहर निकलेंगे। व्यापार अच्छा चल रहा है, अवसर अच्छे मिल रहे हैं, बिजनेस में कोई रुकावट नहीं है। प्राइवेट सेक्टर को जैसा आपने सोचा था उससे कहीं ज़्यादा बेहतर अनुकूल स्थितियां आएंगी। सरकारी क्षेत्र में शुभता बना हुआ है, अवसर अच्छे मिलेंगे। दाम्पत्य जीवन बेहतर रहेगा, पत्नी के साथ घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा। लव लाइफ में कुछ मुश्किलें हैं जिस पर आपको फोकस करना होगा। स्वास्थ्य के मामले में आज बैक की प्रॉब्लम और किडनी की स्थिति खराब हो सकती है। प्रयोग के तौर पर आज शिवालय में जाकर शिवलिंग पर कच्चे दूध का अभिषेक करिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत पचपन। कुंभ राशि, पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही है, शिक्षा में लाभ हो रहा है, कहीं किसी तरह की रुकावट नहीं। व्यापार अनुकूल रहेगा, बिजनेस में शुभता बनेगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत शुभ परिणाम दिखाएगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में लाभ के अवसर बनेंगे। गवर्नमेंट सेक्टर में हर कदम पर शुभता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ बना हुआ है, पत्नी के साथ कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा।
आज का दिन लव लाइफ में स्थितियां अनुकूल करने के लिए मेहनत करना पड़ेगा। विवाह की चर्चा कर सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज कमर दर्द और लीवर की प्रॉब्लम दिखाता है। क्या उपाय करना चाहिए कुंभ राशि वालों को? अपने हाथों से किसी ज़रूरतमंद को आज कुछ धन दे दीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज बैगनी, भाग्य प्रतिशत पचपन। अंतिम राशि की चर्चा मीन 8 जून दिन गुरुवार। पढ़ाई में तो आज आप आगे रहेंगे, सबसे आगे रहेंगे। व्यापार थोड़ा सा परिवर्तन दे रहा है जिस पर आपको फोकस करना होगा। प्राइवेट सेक्टर में तनाव है, अचानक कुछ गड़बड़ होगा। सरकारी क्षेत्र में शुभता है, गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं होगी। दाम्पत्य जीवन आज अलग प्रभाव दिखाएगा, पत्नी के साथ घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा। लव लाइफ को आज आप संतुलन की स्थिति में लाने का प्रयास करें। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन कमर दर्द की शिकायत कर रहा है। प्रयोग क्या करना चाहिए आज? किसी छोटे बच्चे को कुछ अपने हाथों से दे दीजिएगा खाने पीने के लिए। शुभ रंग आपके लिए आज स्लेटी, भाग्य प्रतिशत इकसठ, सिक्सटी वन। राशियों की स्थिति संतुलित है, शुभता बनी हुई है, हर कदम पर लाभ हो रहा है, कहीं किसी तरह की चिंता नहीं। अब आगे बढ़ते हैं और अब आपको दो जानकारियां दे दें। आप हमसे अभी 15 जून तक गाजियाबाद में मिल सकते हैं। इसके बाद मुलाकात होगी 16 से 29 तक गोरखपुर, पटना, कलकत्ता, रांची, रायपुर, नागपुर, लखनऊ, ये शेड्यूल्स हैं जहां पर आप हमसे मुलाकात कर सकते हैं। समय लेकिन जल्दी करके ले लीजिएगा, कहीं लेट ज़्यादा ना हो जाए। आइए आगे बढ़ते हैं और अब चर्चा कर लेते हैं आज के सक्सेस की की। एक लाल धागा अपने दाहिने अंगूठे में बांध कर रखिए। शाम को जब आप उसका परिणाम देखेंगे तो आश्चर्यचकित हो जाएंगे, क्योंकि लाभ जबरदस्त मिलेगा। शाम को धनिष्ठा नक्षत्र में चंद्रमा के संचरण के साथ कुछ बड़ी खुशखबरी आपको प्राप्त होगी। आगे बढ़ेंगे, चर्चा आज के भाग्याक्षर का। मेष, व अक्षर, वृषभ, म, मिथुन, क अक्षर, कर्क, सा, सिंह, प अक्षर, कन्या, जा, तुला, ल अक्षर, वृश्चिक, ग, धनु, भ अक्षर, मकर, का, कुंभ, व अक्षर, मीन, था। ये आपके शुभ भाग्याक्षर सादे चौकोर कागज पर लिखकर अपने पास रख लें और पूरे दिन हंसते खिलखिलाते गुनगुनाते रहें। चलते चलते बात कर लेते हैं 8 जून को पैदा हुए लोगों की और 8 जून को जिनका मैरिज एनिवर्सरी है, आज का आयुष्मान भव है। तो जिनका आज बर्थ एनिवर्सरी है, जो आज जन्म पाए हैं, उनको जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। ईश्वर आप सबको सदैव स्वस्थ और प्रसन्न रखे। प्रयोग रहेगा 2 पीपल के पौधे कहीं अपने हाथ से लगाकर उसकी देखभाल करें, उसकी सेवा शुश्रूषा करें और इसके अलावा 2 लोगों को भोजन करा दें। इसके अलावा एक किसी ज़रूरतमंद बच्चे को शिक्षा में मदद कर दें। जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, शिवालय में जाएं, भोलेनाथ को वहां पर प्रणाम करके अनार के जूस से शिवलिंग का अभिषेक करें। बैठ करके वहां एक माला महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें। ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान् मृत्योः मुक्षीयमामृतात्। ओम नमः शिवाय। एक माला इसका जाप करिएगा, सुंदरकांड का पाठ कर लीजिएगा, काम पूरा आपका। आज के इस खास अंक में बस इतना ही। जानकारी दे दें, दोपहर 2 से 3 हर रोज़ आप हमसे लाइव जुड़ते हैं हमारे सभी प्लेटफॉर्म पर, इंस्टाग्राम, जोश, फेसबुक, यूट्यूब और ट्विटर, हर जगह हम एक साथ लाइव होते हैं दोपहर 2 बजे से 3 बजे तक। धन्यवाद, बहुत शुक्रिया। आपका दिन मंगलमय हो। नमस्कार।